बीच एक खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं, यूपी में अपहरण की घटनाएं नहीं रुक रही हैं। अपहरण की घटनाएं Uttar Pradesh में नहीं रुक रही हैं। Kanpur, अयोध्या के बाद शाहजहांपुर में भी अपहरण हुआ है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। अपहरण करने वालों को जानता है पीड़ित परिवार, पीड़ित परिवार को नहीं मिल रहा पुलिस का सपोर्ट। एक के बाद एक अपहरण की घटनाएं, वारदातें सामने आ रही हैं Uttar Pradesh में। यूपी में अपहरण की घटनाएं नहीं रुक रही हैं। Kanpur, अयोध्या के बाद शाहजहांपुर में भी अपहरण हुआ है। अपहरण करने वालों को जनता जानता है पीड़ित परिवार, पीड़ित परिवार को पुलिस सपोर्ट नहीं दे रही है। हमेशा की तरह जो हमने Kanpur में देखा, जहां पर शुरुआती वक्त में या यूं कहें पूरे घटनाक्रम में पुलिस का सपोर्ट नहीं रहा और निकला यह कि संजीत की हत्या कर दी गई, और उसी तरह अब देखने को मिल रहा है शाहजहांपुर में, जहां पर युवक का अपहरण किया गया है और पुलिस मदद नहीं कर रही है, सपोर्ट नहीं कर रही है। Kanpur, अयोध्या के बाद शाहजहांपुर में अपहरण की वारदात को अंजाम दिया गया है। अपहरण करने वालों को पीड़ित परिवार जानता है कि किसने ये अपहरण किया है, वो परिवार जानता है, लेकिन पुलिस मदद करने को तैयार नहीं है। खबर इस वक्त आपको शाहजहांपुर से बता रहे हैं। Uttar Pradesh में अपहरण की वारदातें रुक नहीं रही हैं, एक के बाद एक सिलसिलेवार तरीके से अपहरण हो रहा है, चाहे Kanpur हो, अयोध्या हो, शाहजहांपुर हो, और पुलिस कुछ नहीं कर पा रही है। शाहजहांपुर से खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं। अपहरण करने वालों को पीड़ित परिवार जानता है। खबर शाहजहांपुर से इस वक्त आपको बता रहे हैं। अपहरण करने वालों को पीड़ित परिवार जानता है, लेकिन पुलिस मदद करने को तैयार नहीं है। हमने देखा कि Kanpur में पुलिस की लापरवाही से संजीत की हत्या हो गई।
और अब इसी तरीके का कुछ मामला शाहजहांपुर में भी देखने को मिल रहा है, जहां पर पुलिस पीड़ित परिवार की मदद करने को तैयार नहीं है। Uttar Pradesh की पुलिस को क्या हो गया, सवाल बड़ा। जहां पर पुलिस के पास जब एक आम आदमी मदद के लिए पहुंच रहा है, फरियाद लेकर पहुंच रहा है, तो ये पुलिस इतना हल्के में ले लेती है कि कई जगहों पर देखने को मिलता है कि हत्याएं हो जाती हैं। यूपी में क्राइम की रफ्तार बढ़ती जा रही है और स्थिति यह है कि एक के बाद एक अपहरण की वारदातें सामने आ रही हैं। Kanpur की खबर लगातार हमने आपको दिखाई, अयोध्या में अपहरण हुआ और अब एक और खबर शाहजहांपुर में, और पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैठी है। अपहरण करने वालों को पीड़ित परिवार जानता है। और राजकुमार रस्तोगी जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं, जो पिता है जिस युवक का अपहरण हुआ है। राजकुमार रस्तोगी जी, मैं आपका दर्द समझ सकता हूं कि किस मुश्किल वक्त से आप जूझ रहे हैं, लेकिन KNews इस वक्त आपको मौका दे रहा है, देश और प्रशासन आपकी आवाज़ सुन रहा है। मैं चाहूंगा कि क्या हुआ आपके लड़के के साथ, कैसे उसको किडनैप किया गया और आप जब पुलिस के पास पहुंचे इस बात को बताने, तब वहां पे क्या हुआ, इसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
जी सर।
राजकुमार रस्तोगी जी, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है?
जी पहुंचे सर,
क्या कहेंगे सर,
पहुंचे।
कैसे आपके बेटे का किडनैप हो गया?
मेरा बच्चा शाम को 6:30 बजे करीब, फिर 6, 6:15 बजे करीब शाहबाद नगर से आया दुकान से अपनी। शाहबाद नगर में, ग्राम शाहबाद नगर में उसकी दुकान है पटाखे की।
हम्म
शाम को 6, 6:15 बजे आया और 6:30 बजे निकल गया बाजार में हिसाब देने के गया कि भाई बाजार जा रहा हूँ, मैं व्यापारी को हिसाब दिया जाता है जैसे शाम को, तो जो हिसाब देने जा रहा हूँ चौक में, और तब तो हिसाब नहीं गया, कल तक साहब लौटा नहीं है।
हम्म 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 राजकुमार जी, जैसा कि हम लोग खबर भी इस वक्त चला रहे हैं, आप लोग जानते हैं कि किन लोगों ने अपहरण किया है, वो कौन लोग हैं बता दीजिए।
जी सर। जी
आप लोगों को पता है वो कौन लोग हैं जिन लोगों ने अपहरण किया है आपके बेटे का?
नहीं, ये नहीं पता सर, कोई ये बात नहीं पता मुझे सर।
कोई शक आपको किसी पर?
नहीं सर।
आपका बेटा क्या करता था?
मेरे बेटे की शराब दुकान है शाहबाज नगर में, ग्राम शाहबाज नगर में सर।
जी।
शराब दुकान बर्तन दुकान साथ साथ है
राजकुमार जी, जब आप पुलिस के पास पहुंचे तो वहां पर क्या बात हुई?
जी। पुलिस पास में कहे ये नहीं मिल रहा, वो नहीं मिल रहा, इस बार टाला आज खन्ना जी के पास पहुंचे तो ये कार्रवाई चालू हुई आज।
क्या आप बता सकते हैं राजकुमार जी किससे आपकी बात हुई थी, वो कौन अधिकारी था, कौन पुलिसकर्मी था, उसके बारे में कुछ?
वो परवेश सिंह जी आ गए, परवेश सिंह से बात हुई मेरी और वो एसपी से बात हुई।
तो क्या कहा उन्होंने?
उन्होंने कार्यक्रम चालू कर दिया अपना।
तो क्या कोई जानकारी किसी तरह की अभी तक आपके बेटे को लेकर आपको दी गई है पुलिस के द्वारा?
हाँ, पुलिस द्वारा जानकारी मिली है कि ये गाड़ी हमारी, जो गाड़ी मेरी लड़का लेके गया था जिस बाइक से, वो गाड़ी मिली दुर्गा होटल के पास में।
क्या फिरौती के लिए राजकुमार जी कोई रकम के लिए आपके पास फोन आया है किसी का?
नहीं सर,
आप क्या चाहते हैं?
अपना बच्चा चाहते हो सब क्या चाहते हो।
तो राजकुमार रस्तोगी जी हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं और पुलिस को लेकर वो सवाल भी उठा रहे हैं कि किस तरह से पुलिस इस पूरे मामले को हल्के में ले रही है। जो लापरवाही हमने Kanpur में देखी, अब वही लापरवाही शाहजहांपुर में देखने को मिल रही है। और जहां पर पुलिस जो है साफ तौर पर राजकुमार रस्तोगी जी जब पहुंचते हैं थाने और वो पूरा वाकया उन्होंने बताया कि किस तरह से वो उनसे बात कर रहे थे और पूरे मामले को वो लोग हल्के में किसी तरह की। राजकुमार रस्तोगी जी, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है?
जी सर।
इस पूरे मामले पर जिस तरह से पुलिस आपके साथ पेश आ रही है उसको लेकर आप क्या कहेंगे?
अब जब लापरवाही थोड़ी कहेंगे और क्या कहेंगे।
मतलब आप कह रहे हैं बड़ी लापरवाही, बिल्कुल हल्के में ये लोग मामले को ले रहे हैं पुलिस वाले।
जी सर।
ठीक है
साहब हम Bihar चले मुझे अलग रखा गया है, बच्चे जा रहे हैं बराबर।
जी
हाँ जी।
जी, नहीं हम समझ सकते हैं राजकुमार जी, ये मुश्किल का वक्त है, आपकी औलाद अपहरणकर्ताओं के हाथ में है। मैं समझ सकता हूँ आपको मुश्किल हो रही बोलने में, लेकिन मैं आपके शब्दों को ज़बान देने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं समझ रहा हूँ कि पुलिस का रवैया क्या है, मैं समझ रहा हूँ कि सिस्टम किस तरह से काम कर रहा है। फिलहाल राजकुमार रस्तोगी जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए, आपने अपनी बात रखी KNews पर। राजकुमार रस्तोगी आप सुन रहे थे, ये युवक के पिता हैं।
जिनका अपहरण हो गया है। अभी तक पुलिस पता नहीं लगा पाई है और पुलिस पूरे मामले पर लापरवाही बरत रही है, बिल्कुल Kanpur की तरह। किसने किडनैप किया इसके बारे में कोई जानकारी अभी तक नहीं है। खबर इस वक्त आपको शाहजहांपुर से बता रहे हैं। अपहरण करने वालों को पीड़ित परिवार जानता है, पीड़ित परिवार को पुलिस का सपोर्ट नहीं मिल रहा। जो थोड़ी देर पहले राजकुमार जी ने कही जब वो थाने पहुंचते हैं, तो ये स्थिति है Uttar Pradesh पुलिस की, ये स्थिति है शाहजहांपुर की, जहां पर एक युवक का अपहरण कर लिया जाता है और पुलिस अभी तक पता नहीं लगा पाई। बड़ी खबर इस वक्त आपको शाहजहांपुर से बता रहे हैं। तो खबर इस वक्त शाहजहांपुर से आपको बता रहे हैं, अपहरण करने वालों को पीड़ित परिवार का कहना है वो जानते हैं। रस्तोगी ज्वेलर्स एंड रस्तोगी बर्तन भंडार, ये इनका काम है, बिजनेस है जो ये करते हैं। और अब देखने को ये मिल रहा है कि अपहरण की वारदातें बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। गोंडा की खबर आपके सामने है, Kanpur की खबर आपके सामने है और शाहजहांपुर की खबर भी इस वक्त हम आपको बता रहे हैं। एक और इस बीच ये भी बता दें कि जो एसपी एस आनंद हैं वो इस वक्त फोन नहीं उठा रहे हैं। जब हम लगातार उनसे संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, उनका वर्जन जानना चाहते हैं, तो महोदय फोन उठाने को तैयार नहीं है। ये स्थिति है। आप सोचिए कि एक तरफ किसी की औलाद अपहरणकर्ताओं के चंगुल में है, दूसरी तरफ अधिकारी बोलने को तैयार नहीं है, किसी तरह का कदम उठाने को तैयार नहीं है। बड़ी खबर इस वक्त शाहजहांपुर से आपको बता रहे हैं। Kanpur गोंडा के बाद शाहजहांपुर में भी अपहरण की वारदात को अंजाम दिया है बदमाशों ने। बदमाश सर चढ़ के बोल रहे हैं, Uttar Pradesh की पुलिस का उनमें जरा सा भी डर नहीं है। और शाहजहांपुर की तस्वीर आपके सामने है, जहां पर बदमाशों ने दिन दहाड़े वारदात को अंजाम दिया, एक व्यापारी के लड़के को किडनैप कर लिया, अपहरण कर लिया और उसके बाद पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैठी हुई है। राजकुमार जी थोड़ी देर पहले हमारे साथ जुड़े हुए थे, जिनके लड़के को अपहरणकर्ताओं ने उठाया है। वो साफ तौर पे अपनी बात रख रहे थे किस तरह से उनके साथ पुलिस महकमा पेश आ रहा है। पूरे मामले को लेकर इतने हल्के में वो लोग ले रहे हैं। दूसरी तरफ उनकी औलाद का अभी तक पता नहीं है कि आखिर वो किस जगह पर है, कौन लोग उसे अपहरणकर्ता वो किडनैप करके ले गए। फिलहाल इसको लेकर कोई जानकारी नहीं है। लेकिन जब हम इस पूरे मामले को लेकर अधिकारियों से बात करने की कोशिश कर रहे हैं तो महोदय फोन नहीं उठा रहे।